नमस्कार दोस्तों, आज बात करने वाला हूं GST on ocean freight. Ocean freight के ऊपर GST कैसे लगेगा, क्या इसके ऊपर GST एग्जेम्प्ट है या टैक्सेबल, इसके बारे में आज हम डिटेल में समझेंगे। उससे पहले बताना चाहूँगा, जो भी भाई बंधु मेरे चैनल पे पहली बार हैं, इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन पे भी क्लिक कर लीजिए ताकि इस तरह का content आपको मिलता रहे। तो दोस्तों, यहाँ पे बात करूँ, गवर्नमेंट ने जो एग्जम्पशन थी नोटिफिकेशन नंबर जीरो नाइन ऑब्लिक दो हज़ार सत्रह के अंदर, इंटीग्रेटेड टैक्स रेट के अंदर एग्जम्पशन दे रखी थी, जो कि तीस नौ दो हज़ार बाईस तक थी। कौन सी सर्विस एग्जाम थी? दो तरह की सर्विस। सीरियल नंबर ट्वेंटी ए के अंदर पहली सर्विस कि अगर सर्विस होती है किस चीज़ की, ट्रांसपोर्ट ऑफ गुड्स की एयरक्राफ्ट के थ्रू, ठीक है, कस्टम स्टेशन से outside India, तो वो एग्जाम थी। ट्वेंटी बी के अंदर सीरियल नंबर ट्वेंटी बी में जो एग्जाम्पशन थी वो थी अगर सर्विस यहाँ पे ट्रांसपोर्ट ऑफ गुड्स का होता है किसके थ्रू, वेसल के थ्रू, मतलब जो पानी वाले जहाज़ होते हैं, ठीक है, कस्टम स्टेशन से outside India, तो उस केस में भी यहाँ पे GST एग्जाम था। लेकिन ये एग्जाम्पशन केवल तीस नौ दो हज़ार बाईस तक थी। तीस नौ दो हज़ार बाईस के बाद ये जो एग्जाम्पशन है वो विड्रॉल कर ली गई है और एक October दो हज़ार बाईस से ये टैक्सेबल हो गई है। टैक्सेबल क्या हो गई? देखो, अगर Ocean Freight होता है, Ocean Freight का मतलब हो गया जब सर्विस वेसल के थ्रू दिया जाए, मतलब गुड्स की ट्रांसपोर्ट, गुड्स ट्रांसपोर्ट की सर्विस वेसल के थ्रू, मतलब पानी वाले जहाज़ के थ्रू, तो वो समुद्र से होता हुआ जाएगा, तो उसमें Ocean Freight लगता है। यहाँ बोलते हैं ट्रांसपोर्ट ऑफ गुड्स ओशन के थ्रू है, ठीक है, मतलब सागर के थ्रू। तो Ocean Freight जो होगा, अगर Ocean Freight का बिल किया जाता है पर्सन को India के अंदर, तो उस केस में फाइव परसेंट GST चार्ज किया जाएगा। और एयर के थ्रू अगर ट्रांसपोर्ट ऑफ गुड्स है तो एयर export का जो freight बिल होगा, अगर बिल किया जाता है यहाँ पे पर्सन को जो India में है, तो उस केस में अठारह परसेंट GST चार्ज होगा। मतलब Ocean Freight पे फाइव परसेंट है और एयर के थ्रू अगर यहाँ पे ट्रांसपोर्ट ऑफ गुड्स की सर्विस दी जा रही है तो अठारह परसेंट का GST चार्ज होगा। पहले ये एग्जाम था, इसमें एग्जाम्पशन मिली हुई थी। यहाँ पे place of supply की डिटर्मिनेशन कैसे होगी? तो देखो, place of supply की डिटर्मिनेशन जो न्यू प्रोविज़न है सेक्शन ट्वेल्व का सबसेक्शन एट का, जो कि इंसर्ट किया गया था विद इफेक्ट एक फरवरी दो हज़ार उन्नीस के अंदर। और यहाँ पे ये बोलता है कि place of supply जो है वो outside India होगी, क्योंकि जो गुड्स की डेस्टिनेशन है वो outside India है, इसके अकॉर्डिंग ये इंटरस्टेट ट्रांजैक्शन होगी, ठीक है। तो इस केस में आईजीएसटी लगेगा। मतलब कि सिंपल सी बात है, अगर यहाँ पे कोई पर्सन गुड्स को ट्रांसपोर्ट, गुड्स ट्रांसपोर्ट की सर्विस दे रहा है और वो export कराता है, ठीक है, वेसल के थ्रू, तो वो Ocean Freight चार्ज करता है एक ऐसे पर्सन को जो India के अंदर है, तो उस केस में वो बिल पे आईजीएसटी चार्ज करेगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे place of supply जो है वो outside India मानी जाएगी, जहाँ पे गुड्स एक्चुअली में सप्लाई की गई है, जो उसका गुड्स का डेस्टिनेशन है।
तो वो बिल के ऊपर आई GST लगा के चार्ज करेगा। जैसे मान के चलिए कि कोई पर्सन है जो दिल्ली में रजिस्टर्ड है, ठीक है, जो freight की सर्विस देता है, export of goods की सर्विस देता है वेसल के थ्रू, ठीक है, और रजिस्टर्ड पर्सन जो अपनी गुड्स को export कर रहा है वो भी दिल्ली के अंदर है। तो जब इसने इसके गुड्स को export किया outside India, तो इसने उसके बाद अप-, अपनी जो सर्विस दी उसके बदले में इसको इनवॉइस दिया, तो जो इनवॉइस देंगे उसके ऊपर ये आई GST चार्ज करेंगे, क्योंकि यहाँ पे जो place of supply मानी जाएगी वो गुड्स की डेस्टिनेशन मानी जाएगी जहाँ पर ये गुड्स एक्चुअली में सप्लाई की गई। तो एक्चुअली में गुड्स सप्लाई कहाँ की गई, outside India. तो इनवॉइस के ऊपर आई GST चार्ज करेगा, ना कि ना कि सी GST या एस GST चार्ज करके उस रजिस्टर्ड पर्सन को देगा, क्योंकि सेक्शन 12 सबसेक्शन 8 क्लोज सी के अकॉर्डिंग आई GST लगेगा, क्योंकि place of supply outside है टेरिटरी के, इंडियन टेरिटरी के, और इस तरह की ट्रांजैक्शन इंटर स्टेट ट्रांजैक्शन आती है। समझ गए दोस्तों। तो जो एग्जेम्पशन है वो विड्रॉल कर लिया गया है, एग्जेम्पशन हटा दिया गया है 30/9/2022 से। अब ये ocean freight जो है वो टैक्सेबल है। Ocean freight के ऊपर 5% GST और एयर के थ्रू अगर freight लगता है, एयर export freight है, तो उसके इसमें 18% GST लगाया जाएगा। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।